क्या है दिल्ली के नए अध्यादेश में? सुप्रीम कोर्ट के फैसले को केंद्र सरकार ने कैसे पलटा? 19 मई देर रात केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पलटने वाला अध्यादेश जारी कर दिया। केंद्र सरकार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली अध्यादेश 2023 को लेकर आई है। इस अध्यादेश के तहत किसी भी अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग से जुड़ा अंतिम निर्णय लेने का हक उपराज्यपाल को वापस दे दिया गया है। अब उपराज्यपाल अधिकारियों की पोस्टिंग या ट्रांसफर कराएंगे। इसी अध्यादेश के तहत दिल्ली में सेवा दे रहे दानिक्स कैडर के ग्रुप ए अधिकारियों के ट्रांसफर अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण गठित किया गया है। दानिक्स का मतलब है दिल्ली, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दमन एंड दीव, दादरा एंड नागर हवेली सिविल सर्विसेज। राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण बनाने के केंद्र के अध्यादेश को लेकर दिल्ली में सत्तारूढ़ मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार का लाया गया ये अध्यादेश गैरकानूनी, गैर संवैधानिक और जनतंत्र के खिलाफ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान केजरीवाल ने कहा कि हमने सुना है कि केंद्र सरकार ने आज एससी के फैसले के खिलाफ पुनर्विचार याचिका दायर की है, लेकिन अध्यादेश लाने के बाद इस याचिका का क्या औचित्य है? इस याचिका की सुनवाई तो तभी हो सकती है जब वो अपना अध्यादेश वापस ले लें। सीएम ने आगे कहा कि इस अध्यादेश को लाकर केंद्र सरकार ने जनता और देश के साथ एक भद्दा मजाक किया है। जैसे केंद्र सरकार एससी को सीधी चुनौती दे रही है कि आप जो भी आदेश दें हम उसे पलट देंगे। संविधान के अनुच्छेद 123 में राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्तियों का वर्णन है। अगर कोई ऐसा विषय हो जिस पर तत्काल कानून बनाने की जरूरत हो और उस समय संसद ना चल रही हो तो अध्यादेश लाया जा सकता है। अध्यादेश का प्रभाव उतना ही रहता है जितना संसद से पारित कानून का होता है। इन्हें कभी भी वापस लिया जा सकता है। अध्यादेश के जरिए नागरिकों से उनके मूल अधिकार नहीं छीने जा सकते। केंद्रीय मंत्रिमंडल की सलाह पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। चूंकि कानून बनाने का अधिकार संसद के पास है, ऐसे में अध्यादेश को संसद की मंजूरी चाहिए होती है। अध्यादेश को संसद में छह सप्ताह के भीतर पारित कराना होता है। अध्यादेश जारी करने के छह महीने के भीतर संसद सत्र बुलाना अनिवार्य है। राज्यों में गवर्नर अध्यादेश जारी कर सकते हैं। इसके लिए संविधान के अनुच्छेद 113 में व्यवस्था है। शर्तें वही रहती हैं कि विधानसभा का सत्र ना चल रहा हो। अध्यादेश को जारी करने के छह महीने के अंदर विधानसभा से पारित भी कराना होता है। संसद के पास कानून बनाकर अदालत के फैसले को पलटने की शक्तियां हैं। हालांकि कानून सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोधाभासी नहीं हो सकता। कानून में अदालत के फैसले की सोच को एड्रेस करना जरूरी है।
मतलब यह कि फैसले के आधार को हटाता हुआ कानून पारित हो सकता है। जुलाई 2021 के एक फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जिस दोष की ओर इशारा किया गया है, उसे इस तरह ठीक किया जाना चाहिए था कि दोष को इंगित करने वाले निर्णय का आधार हटा दिया गया हो। दिल्ली सरकार की शक्तियों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट की दो संविधान पीठ सुनवाई कर चुकी है। दोनों बार संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए की व्याख्या की गई। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब दो सौ उनतालीस ए अस्तित्व में आया, तब संसद ने government of national capital territory of Delhi act 1991 भी पास किया। इसमें विधानसभा और दिल्ली सरकार के कामकाज का ढांचा तैयार किया गया। एससी की संविधान बेंच ने अपने फैसले में लोकतंत्र और संघवाद के सिद्धांत को संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा बताया था। चूंकि अदालती फैसले का आधार संवैधानिक प्रावधानों में है, इस पर बहस हो सकती है कि जीएनसीटीडी एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे में बदलाव से फैसले का असर खत्म हो जाएगा या नहीं। संसद ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती और ना ही संविधान में ऐसा संशोधन कर सकती है जिससे संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन होता हो। 2018 में बहुमत से संविधान पीठ ने फैसला दिया था कि दिल्ली को भले ही पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता, वहां संघवाद का सिद्धांत लागू होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आरसी कपूर बनाम भारत संघ में कहा था कि राष्ट्रपति के निर्णय को चुनौती दी जा सकती है, इस आधार पर कि तत्काल कार्रवाई की जरूरत नहीं थी। अध्यादेश को चुनौती दी जा सकती है। फिर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ को तय करना होगा कि मामले पर संविधान बेंच बनाए या नहीं। कृपया हमारी वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।